नमस्कार, kumar Astro Science में आपका स्वागत है मेरे एक नए वीडियो के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आठ मुखी रुद्राक्ष के विषय में। आठ मुखी रुद्राक्ष होता कैसा है, ये दिखने में कैसा दिखाई देता है, इसे किस प्रकार से चेक किया जाए कि ये आठ मुखी रुद्राक्ष ही है। इसके साथ साथ यह रुद्राक्ष किस ग्रह का प्रतिनिधित्व करता है, किन देवी देवताओं की शक्तियाँ इसमें समाहित हैं, इसके साथ साथ यह ग्रह हमें किन प्रकार की भौतिक शक्तियों को प्रदान करता है, किस उचित समय में, किस उचित दिन, किस उचित माह में इसे हम धारण करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इसके साथ साथ कुछ बीमारियों के अंदर भी ये लाभदायी बताया गया है। उन सब विषयों के विषय में आज हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि आठ मुखी रुद्राक्ष दिखने में होता कैसा है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि आठ मुखी रुद्राक्ष एक गोल अखरोट की आकृति का होता है। इसके ऊपर कुछ उभरे हुए ये कांटे होते हैं जो एक्यूप्रेशर में बहुत अधिक लाभदायी रहते हैं। इसके साथ साथ जो आठमुखी रुद्राक्ष होता है इसके ऊपर ये आठ लाइनें बनी होती हैं। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो रुद्राक्ष के ऊपर आठ लाइनें बनी हुई आपको अलग से साफ ही दिखाई दे जाएंगी। उन्हें काउंट करके आप पता कर सकते हैं कितना मुखी रुद्राक्ष है। एक रेखा मतलब एक मुखी, आठ रेखा मतलब आठ मुखी रुद्राक्ष। आठ मुखी रुद्राक्ष जो है ये राहु ग्रह का प्रतिनिधित्व करता है। अगर आपकी राहु ग्रह की महादशा है, अंतर्दशा है, प्रत्यंतर दशा है, महादशा है, राहु कुंडली में किसी प्रकार से अच्छा रिजल्ट नहीं दे रहा है, तो उस स्थिति में भी आप आठ मुखी रुद्राक्ष धारण करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि रुद्राक्ष जो है एक शिवजी का एक अंश माना गया है, रुद्र अंश माना गया है, इसीलिए इसका नाम रुद्राक्ष रखा गया है। और इसके वृक्ष भारत के साथ साथ और भी कई देशों में, जैसे नेपाल, बर्मा, श्रीलंका इत्यादि देशों में इसके वृक्ष हैं जिन पर ये उगता है। आगे बढ़ते हैं, जो राहु ग्रह का ये प्रतिनिधित्व करता है, इसके साथ साथ यह किन व्यक्तियों को लाभदायी रहेगा पहले उसके विषय में देखते हैं। आठमुखी रुद्राक्ष धारण करने वाले को विजयश्री की प्राप्ति होती है। इसके साथ साथ शत्रु शांति में भी ये लाभदायी रहता है। कोर्ट कचहरी इत्यादि से रिलेटेड अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है, कोई परेशानी आप फेस कर रहे हैं, तो आठ मुखी रुद्राक्ष धारण करके उसे आप धारण करें, आपको लाभ प्राप्त होगा। अब देखते हैं आठ मुखी रुद्राक्ष जो है भगवान श्री गणेश और भैरव देवता का स्वरूप माना गया है। इसके साथ साथ जो आठ मुखी रुद्राक्ष है यह पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, सूर्य व चंद्रमा, इन भौतिक जो तत्व हैं इन तत्वों की ऊर्जा आपको प्रदान करता है। इनसे मिलने वाली शक्तियां आपको पर, आपको प्राप्त होती हैं, जिसके माध्यम से आप अपने जीवन में भौतिक प्रकृति में एक अच्छा मुकाम प्राप्त कर पाते हैं। इसके साथ साथ यह जो रुद्राक्ष है यह सभी प्रकार की विघ्न बाधाओं को हर लेता है। अगर आपके जीवन में बार बार परेशानियां आती हैं, एक के बाद एक नई परेशानी दिन प्रतिदिन आती रहती है, आप परेशान हो गए हैं, परेशानियां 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 देख देख करके, तो आठ मुखी रुद्राक्ष आप धारण करके देखें, ये आपकी सभी परेशानियों को हर लेगा। इसके साथ अगर आपका ये इसके साथ साथ ये आपको आठों दिशाओं से, आठ दिशाएं होती हैं, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, इसके साथ साथ ईशान्य कोण, वायव्य कोण, आग्नेय कोण और नैऋत्य कोण, ये आठ दिशाएं हो गई। आठों दिशाओं से ये आपको सपोर्ट प्रदान करेगा। आप पृथ्वी पर कहीं भी रहेंगे, वहाँ पर जो भी दिशा में आप जाएंगे उसी दिशा में आपको सपोर्ट प्रदान करेगा, वही दिशा आपको सपोर्ट प्रदान करना शुरू कर देगी। सबसे अच्छी बात है। इसके साथ साथ ये विजय श्री प्रदान करता है। आप पृथ्वी पर कहीं भी रहें, ये आपको प्रत्येक क्षेत्र के अंदर जो भी आप कार्य करेंगे, जो भी कर्म करेंगे, अपनी लगन से करेंगे, उसके अंदर ये सफलता आपको अवश्य प्रदान कराएगा, क्योंकि ये आपके विघ्न हर लेगा, परेशानियां हर लेगा, आपके शत्रुओं को हटा देगा, तो आपको विजयश्री मिलना निश्चित है। इसके साथ साथ कोर्ट केस इत्यादि में भी सफलता प्रदान करता है। अगर आपका कोई कोर्ट केस चल रहा है, कोर्ट कचहरी से इत्यादि आपका कोई मैटर पेंडिंग है, उसमें आपका रोज तारीख पे तारीख लग रही है, सफलता मिलने के चांसेस कम दिखाई देते हैं या कुछ दुविधा बनी हुई है, तो उस स्थिति में भी आप इस रुद्राक्ष को धारण करके सफलता प्राप्त कर सकते हैं। इसके साथ साथ शत्रुओं से, मैंने आपको बताया कि शत्रुओं से आपको बचाता है। अगर आपके बहुत सारे एनिमी हैं, कुछ हिडन एनिमी होते हैं, अंदर खाने आपको किसी न किसी प्रकार से हानि पहुंचाने की चेष्टा करते हैं या आपके परिवार को किसी प्रकार से हानि पहुंचाने की चेष्टा करते हैं, तो अगर आप आठमुखी रुद्राक्ष धारण कर लेते हैं तो आप देखेंगे कि शत्रु आपका बाल भी बांका नहीं कर पाएगा, वह स्वतः ही आपसे दूर भागता रहेगा। इसके साथ साथ भूत प्रेत इत्यादि बाधाओं से कभी कभी हो जाता है, भूत प्रेत इत्यादि बाधाएं परेशान करने लगती हैं, जिसे निगेटिव एनर्जी भी कहते हैं, होती ही निगेटिव है वे। सही कार्य को गलत करना और गलत को सही करना, ये उनका कार्य होता है। तो अगर किसी प्रकार की इस तरह की नज़र दोष, भूत प्रेत बाधा परेशानी अगर है, तो उस व्यक्ति को भी अगर आठमुखी रुद्राक्ष धारण करा देते हैं तो इस तरीके से मिलने वाली निगेटिव एनर्जी से वह बच करके लाभ प्राप्त कर पाएगा। दुर्घटनाओं से बचाता है। देखिए, जब निगेटिव एनर्जी आ जाती है तो वो सही को गलत करती है। अच्छा भला आदमी ड्राइव करके जा रहा है, उसका एक्सीडेंट करा देगा, चोट लगा देगा, कहीं इलझवा देगा, लड़ाई झगड़ा करा देगा। तो इस तरह की बाधाओं से वो आपको बचाता है। इसके साथ साथ अन्न, धन तथा स्वर्ण में वृद्धि करता है। आपके अन्न अन्न में जितने भी अन्न हैं, खाद्य पदार्थ हैं, उसके साथ साथ धन, आपकी जितनी भी संपत्ति है, संपदा है, धन है, उसके अंदर, इसके साथ साथ जो स्वर्ण इत्यादि चीज़ें हैं उनके अंदर ये वृद्धि करता है। इसे धारण करने से लाभ होता है। इसके साथ साथ दुष्ट स्त्रीगामी, गुरु पत्नीगामी।
से मिलने वाले जो पाप होते हैं उनसे ये मुक्ति दिला देता है। इसके साथ साथ अगर आप किसी भी प्रकार से शत्रुओं से परेशान हैं, विघ्न बाधाएं आपके जीवन में बार बार आ रही हैं, कोर्ट कचहरी से रिलेटेड मैटर आपके रोज नए उभर आ रहे हैं, परेशानियां पैदा कर रहे हैं, तो उस स्थिति में आपको आठ मुखी रुद्राक्ष धारण कर लेना चाहिए। कैसे करेंगे इसके प्राण प्रतिष्ठा के विषय में मैं आगे बतलाता हूं आपको। पहले देखते हैं कि ये रुद्राक्ष जो है कुछ बीमारियों के अंदर भी कारगर होता है, परंतु यहाँ पर मैं एक विशेष चीज़ आपसे बताना चाहूँगा जो डिस्क्लेमर के तौर पर भी रहेगी कि रुद्राक्ष अपना कार्य करेगा, परंतु मेडिकल मेडिसिन और डॉक्टर की कंसल्टेशन लेकर के आप अपनी मेडिसिन को कंटिन्यू रखें। भौतिक पक्ष का एक अलग रोल होता है जीवन में और आध्यात्मिक पक्ष का एक अलग रोल होता है। जब दोनों मिल जाते हैं तो रिजल्ट अच्छा आ जाता है। इसीलिए आठ मुखी रुद्राक्ष धारण करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। नींद ना आना, नींद ना आने की एक बीमारी होती है। व्यक्ति दिन में भी जागता है, रात में भी जागता है, पता नहीं कब नींद ले लेता है, नींद नहीं आ रही है, परेशान रहता है उस स्थिति में। इसके साथ साथ खराटे आना, स्नोरिंग होना कभी कभी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, पड़ोस वाला सो भी नहीं पाता कि ये तो खराटे इतने मारता है कि नींद ही नहीं आ पाती। उस स्थिति में भी आठ मुखी रुद्राक्ष धारण किया जा सकता है। अब बात करते हैं कि इसे किस दिन किस तरीके से प्राण प्रतिष्ठित करके लाभ प्राप्त किया जाए। और ये जो प्राण प्रतिष्ठित करने का शॉर्टकट तरीका मैं आपको बताता हूँ, ये आपको यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगा, मेरी गारंटी है। आपको बताते हैं जो आठमुखी रुद्राक्ष है इसे किस मंत्र का जाप करके पहनना है पहले वो बताते हैं। ओम नमः शिवाय मंत्र, ये एक पंचाक्षरी मंत्र है जो आम व्यक्ति जिसे ज़्यादा नॉलेज नहीं है एस्ट्रोलॉजी की या ज़्यादा धर्म कर्म की नॉलेज नहीं है, वह भी इस पंचाक्षरी मंत्र को आसानी से जप सकता है। एक माला इस मंत्र का जाप करना होता है। इसके साथ साथ अगर आप थोड़ा सा एस्ट्रोलॉजी को जानते हैं, मंत्र वगैरह आपको पता है, तो आप राहु ग्रह का मंत्र ओम राहुवे नमः या ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम से राहुवे नमः, राहु ग्रह का बीज मंत्र, इनमें से किसी भी एक मंत्र का जाप करके 108 बार, एक माला 108 बार जाप करके आप इसे धारण कर सकते हैं। किस दिन धारण किया जाए? देखिए, इसे सोमवार के दिन धारण किया जा सकता है। इसके साथ साथ सोमवार के दिन और बुधवार के दिन, इसे दो दिन धारण किया जा सकता है। अब अगर विशेष बताता हूं कि विशेष क्या ग्रह स्थिति हो जिसमें से धारण करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। अगर सोमवार या बुधवार का दिन हो और मासिक शिवरात्रि भी उसी दिन हो तो अति उत्तम योग बनता है, इस दिन इसे धारण कर लेना चाहिए। इसके साथ साथ अगर महाशिवरात्रि का दिन हो और सोमवार या बुधवार का दिन हो, जिस दिन महाशिवरात्रि पड़ रही है उसी दिन अगर सोमवार या बुधवार है तो भी आप इसे धारण कर सकते हैं, अति उत्तम रहेगा।
श्रवण का महीना हो, सावन के सोमवार, पहले सोमवार में या किसी भी सोमवार या बुधवार के दिन आप इसे धारण कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपको नक्षत्रों का थोड़ा ज्ञान है, वैसे तो गूगल पर आपको सब कुछ मिल जाता है, अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे कि सोमवार या बुधवार का दिन हो और इसमें से अगर आप कोई समय सेलेक्ट कर लेते हैं, उस समय के अंदर भी और डीपली अगर जाए तो अगर अभिजीत नक्षत्र आपको मिल जाए उस दिन, उस दिन अगर अभिजीत नक्षत्र हो तो अभिजीत नक्षत्र में आप इसे धारण करें, आपको अति उत्तम रिजल्ट ये प्रदान करेगा। अब करना कैसे है, मैं एक एग्जाम्पल देके बताता हूँ। मान लीजिए हमें सोमवार के दिन धारण करना है, तो आप रविवार की रात्रि में, और अगर बुधवार में धारण करना है तो मंगलवार की रात्रि में, इस चीज़ को आप ध्यान से सुने। इसे एक कटोरी के अंदर पंचामृत, कच्चा दूध, दही, शहद, घी और गंगा जल, पांच चीज़ों को मिला करके उसके अंदर पूरा डुबो करके रख दें। अगले दिन प्रातः सुबह उठ करके सूर्य उदय के समय उठ करके नहा धोकर आसन लगाकर अपने घर के पूजा स्थान पर बैठ जाएं, दीवा धूप बत्ती प्रज्वलित करें। उसके बाद इसे कटोरी में से निकाल करके साफ जल से धो करके साफ किया जाए। उसके बाद इसे सामने रख दिया जाए और 108 बार एक माला इन दोनों जो मैंने मंत्र बताए हैं उनमें से किसी भी एक मंत्र का जाप किया जाए। जाप करने के पश्चात दीवा धूप बत्ती दिखा करके और इसके ऊपर थोड़ा सा चमेली का इत्र अगर आपके पास है तो उसे लगा दें। चमेली का इत्र लगा करके और जो भी आपकी परेशानी है, जो भी आपकी समस्या है, इसे बोल करके मन ही मन में सुना दें। सुनाने के बाद आप इसे अपने गले में चांदी की चैन में धारण करें। अगर चांदी की चैन में नहीं धारण कर सकते तो आप इसे नीले रंग के रेशमी डोरे में भी धारण कर सकते हैं। नीले रंग के रेशमी डोरे में आप इसे धारण करें और धारण करने के पश्चात आप जब वहाँ से उठ जाएं तो उठ करके सबसे पहले कोई भी फल जो आपके घर में आप लेकर के आ जाएं, कोई भी एक फल जो मीठा फल हो, सेब ले आएँ, एक ही सेब ले आएँ, केला ले आएँ, केला भी चलेगा, खट्टा फल ना हो, अंगूर ना हो, संतरा ना हो, इस तरह की चीज़ ना हो, उसे आप खाएं। उसके बाद अपने कार्य में लग जाएं। और एक चीज़ बताता हूँ, कुछ लोगों की आदत होती है कि कोई भी अंगूठी, नग या कोई रुद्राक्ष धारण किया है उसे समय समय पर निकालते हैं फिर पहनते हैं। नहीं, ये बहुत गलत है। आज आपने इसे एक शुभ समय, शुभ दिन, शुभ मुहूर्त, शुभ नक्षत्र में धारण किया है। अब जिस समय आपने इसे निकाला, उसके बाद जिस समय, जिस नक्षत्र, जिस दिन के अंदर आपने इसे धारण किया, वहीं से फिर ये चालू होगा। तो इस चीज़ को निकालना नहीं चाहिए। एक बार धारण किया तो कम से कम साल भर तक इसे पहन कर रखें, साल भर तक ये एनर्जाइज रहेगा, आपकी परेशानियों से आपको बचाएगा। साल भर के बाद यही प्रोसेस आप इसी रुद्राक्ष के ऊपर दोबारा से अप्लाई करके धारण कर सकते हैं। तो ये था आठ मुखी रुद्राक्ष के विषय में एक वर्णन। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक करें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और मेरे इस वीडियो को प्रेमपूर्वक देखने के लिए, मेरे चैनल पर प्रेमपूर्वक बने रहने के लिए आपका प्रेमपूर्वक धन्यवाद। नमस्कार।